global ncap ने चार गाड़ियों का क्रैश टेस्ट किया है और चारों के क्रैश टेस्ट रिजल्ट को पब्लिक कर दिया है। Volkswagen Virtus, Skoda Slavia, Maruti Alto K ten और मारुति वैगनार, इन चार गाड़ियों का क्रैश टेस्ट किया गया है। वर्टस और स्लाविया हमारी उम्मीद के हिसाब से परफॉर्म करेंगी, ये तो हम जानते थे, लेकिन Alto K10 ने जो किया है उसने तो बॉस इतिहास रच दिया। चलिए सबसे पहले बात कर लेते हैं वर्टस और स्लाविया के बारे में। ये दोनों ही एक ही गाड़ियां हैं, एक ही प्लेटफॉर्म पर, एक ही बॉडी टाइप पे बनी हुई हैं, इसलिए इन दोनों में से किसी भी गाड़ी का अपन क्रैश टेस्ट करते हैं तो वो दोनों पर ही एप्लीकेबल होता है। global ncap में फॉक्सवैगन वर्टस का क्रैश टेस्ट किया गया है जो कि स्लाविया के ऊपर भी एप्लीकेबल है। इस क्रैश टेस्ट में इन दोनों गाड़ियों ने एडल्ट ऑक्यूपेंट्स के लिए 5 आउट ऑफ 5 स्टार्स स्कोर किए हैं। अगर मैं पॉइंट वाइज बताऊं तो 29.71 पॉइंट्स स्कोर किए हैं आउट ऑफ 34, और चाइल्ड ऑक्यूपेंट्स के लिए भी 5 आउट ऑफ 5 स्टार्स स्कोर किए हैं। पॉइंट वाइज बात करें तो 42 पॉइंट्स आउट ऑफ 49। आप लोगों को अगर नहीं पता तो मैं बता दूं कि global ncap में अभी तक जितनी भी गाड़ियों का क्रैश टेस्ट किया गया है, फिर वो चाहे टाटा महिंद्रा की ही क्यों ना हो, किसी भी गाड़ी ने चाइल्ड ऑक्यूपेंट्स के लिए 5 आउट ऑफ 5 स्टार्स स्कोर नहीं किया है। इन दोनों गाड़ियों के पहले फॉक्सवैगन और स्कोडा की ही गाड़ियां थीं, टाइगुन और कुशैक, जिन्होंने चाइल्ड ऑक्यूपेंट्स के लिए 5 आउट ऑफ 5 स्टार्स स्कोर किए थे। मतलब कि फॉक्सवैगन और स्कोडा की गाड़ियों में ही इतनी दम है कि वो बच्चों को भी उस लेवल की सेफ्टी प्रोवाइड करते हैं जो एडल्ट के लिए कर रहे होते हैं। इसके अलावा इन दोनों ही गाड़ियों की बॉडी शेल इंटीग्रिटी भी स्टेबल पाई गई है। अगर मैं बात करूं सेफ्टी फीचर्स की कि जिस वेरिएंट का क्रैश टेस्ट किया गया है उसमें सेफ्टी के नाम पर क्या कुछ मिल रहा था, तो ABS, dual airbags, EBD, seat belt pretensioner with load limiter और seat belt reminder for driver and co driver जैसे फीचर्स थे। इसके अलावा आइसोफिक्स चाइल्ड सीट और इलेक्ट्रॉनिक स्टेबिलिटी कंट्रोल जैसे सेफ्टी फीचर भी इसमें दिए गए थे। आगे बढ़ते हैं तो मारुति वैगनार ने ठीक उतना ही स्कोर किया है जितना कि हम लोग उम्मीद करते थे इस गाड़ी से। एडल्ट ऑक्यूपेंट्स के लिए 1 स्टार स्कोर किया है आउट ऑफ 5 और चाइल्ड ऑक्यूपेंट्स के लिए तो 0 स्टार्स स्कोर किए हैं। एडल्ट ऑक्यूपेंट्स के लिए 19.69 आउट ऑफ 34 पॉइंट्स स्कोर किए हैं, जबकि चाइल्ड ऑक्यूपेंट्स के लिए तो 3.4 आउट ऑफ 49 स्कोर किया है बस। ये गाड़ी हमारे देश में कितनी ज़्यादा बिकती है ये बात आप लोग अच्छी तरह से जानते ही हो। हर महीने टॉप 3 सेलिंग कार्स में इस गाड़ी का नाम होता ही होता है, लेकिन फिर भी हम लोग पहले से ही जानते थे कि ये गाड़ी global ncap में किस तरह का परफॉर्म करने वाली है और वही इसने किया है। बॉडी शेल इंटीग्रिटी इस गाड़ी की अनस्टेबल पाई गई है और सेफ्टी फीचर्स की बात करें तो जिस वेरिएंट का क्रैश टेस्ट किया गया है उसमें ABS, dual airbags, EBD, seat belt pretensioner with load limiter और seat belt reminder for driver and co driver जैसे सेफ्टी फीचर्स दिए गए थे। और अब आखिर में बात कर लेते हैं मारुति Alto K10 की। तो इस गाड़ी ने एडल्ट ऑक्यूपेंट्स के लिए 2 आउट ऑफ 5 स्टार्स स्कोर किए हैं, मतलब कि 21.67 आउट ऑफ 34 स्कोर किया है। और चाइल्ड ऑक्यूपेंट्स के लिए इस गाड़ी ने भी 0 स्टार्स स्कोर किए हैं out of 5, 3.52 points out of 49।
Alto K ten Maruti की एंट्री लेवल कार है, वैगनार से काफ़ी सस्ती मिल जाती है, उसके बावजूद भी ये वैगनार से एक पॉइंट ज़्यादा स्कोर कर रही है। और सिर्फ इतना ही नहीं है, इस गाड़ी की बॉडी शेल इंटीग्रिटी भी स्टेबल पाई गई है, जबकि वैगनार की अनस्टेबल थी। तो सेफ्टी के मामले में ऑल्टो K10 बेहतर है मारुति वैगनार से। काफ़ी शॉकिंग है ये रिजल्ट। एक ही कंपनी की ये दोनों गाड़ियां हैं, दोनों की बिल्ड क्वालिटी भी एक ही जैसी है, दोनों में बराबर ही सेफ्टी फीचर्स दिए गए हैं, लेकिन उसके बावजूद K10 ज़्यादा स्कोर कर रही है, बेहतर स्कोर कर रही है वैगनार से। सेफ्टी फीचर्स की बात करूं तो K10 में ABS, dual airbags, EBD, seat belt pretensioner with load limiter और seat belt reminder for driver and co driver जैसे सेफ्टी फीचर्स दिए गए थे, मतलब कि वैगनार बराबर ही सेफ्टी थी। तो आप देख सकते हो कि मारुति की किसी गाड़ी ने अभी तक जो सबसे ज़्यादा स्कोर किया है वो है फोर आउट ऑफ फाइव स्टार्स का, जो कि विटारा ब्रेजा ने किया था। उस गाड़ी को भी डिसकंटिन्यू कर दिया गया, मारुति में सिर्फ ब्रेजा अवेलेबल है, उसका क्रैश टेस्ट अभी तक नहीं किया गया है। विटारा ब्रेजा के बाद में अर्टिगा ने स्कोर किया था थ्री आउट ऑफ फाइव स्टार्स का। उसके अलावा मारुति की जितनी भी गाड़ियों का क्रैश टेस्ट हुआ है, या तो जीरो स्टार या वन स्टार या मैक्सिमम टू स्टार ही स्कोर कर पाई हैं। तो इस तरह की कम स्कोर करने वाली गाड़ियां मार्केट में अवेलेबल हैं और ये बिकती भी सबसे ज़्यादा ही हैं। आप जानते हो कि Virtus Slavia, Alto K10 और वैगनार के सेल्स में कितना ज़्यादा डिफरेंस है। इस बात को लेकर आप क्या कहना चाहोगे, कमेंट करके मुझे जरूर बताइएगा। चलिए इस वीडियो में तो बस इतना ही। आपका दिन शुभ रहे, धन्यवाद।